ये क्या हो गया? जाने कहाँ दिल
इस एक्ट्रेस ने बॉलीवुड फिल्मों में करियर बनाने के इरादे से नहीं बल्कि एक एक्टर से शादी करने के इरादे से इस दुनिया में कदम रखा था।
नजर में तू, जिगर में तू, जहाँ देखूं वहाँ है तू।
लेकिन इस एक्ट्रेस ने जिस एक्टर के साथ जीवन भर का रिश्ता बनाने का सपना देखा और जिससे शादी करने के लिए अपने माता-पिता से बगावत करी, उसी एक्टर पर यौन उत्पीड़न और रेप करने का आरोप इस एक्ट्रेस ने लगाया था।
ऐसी अदा से दिलरुबा तूने मेरा
इस एक्ट्रेस का पाँच साल की उम्र में तीन बार यौन शोषण किया गया, फिर नौ साल की उम्र में उन्हें मॉलेस्ट किया गया और चौदह साल की उम्र में उनका रेप किया गया था।
बेख्याली में ना खता कर दे।
सोलह साल की उम्र में एक एक्टर पर क्रश होने और उससे शादी करने के लिए वह मुंबई आ गई और उस एक्टर के साथ वो आठ साल तक रिलेशनशिप में रही, लेकिन वो एक्टर उनके साथ मारपीट और गाली गलौज करता रहा और फिर उनका करियर तबाह कर दिया। फिर उन्होंने अपने साथ हुए शोषण के कारण अपनी जिंदगी का मकसद पीड़ित महिलाओं की मदद करना बना लिया।
तुम ही
नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपकी दोस्त और होस्ट स्तुति बात करने जा रही हूँ पाकिस्तानी मूल की अभिनेत्री somy ali के बारे में,
मेरे सामने है मेरा जानो जिगर है चांद चमक।
जो अपनी फिल्मों के कारण कम सलमान खान की गर्लफ्रेंड के तौर पर चर्चा में अधिक रही। लेकिन अब जब इन्होंने अपने साथ बचपन में हुई घटनाओं और सलमान खान द्वारा शारीरिक और मानसिक तौर पर प्रताड़ित किए जाने का खुलासा किया तो इसे सुनकर हर कोई दंग रह गया। आखिर किसने किया था इनका यौन उत्पीड़न और रेप, और इनके live in partner Salman Khan क्यों करते थे इन्हें प्रताड़ित, और जब somy ali ने सलमान खान को शादी के लिए प्रपोज किया था तब उन्होंने क्या दिया रिएक्शन। इस वीडियो में somy ali के बारे में जानेंगे और भी बहुत कुछ, तो आप बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, somy ali पाकिस्तानी मूल की अभिनेत्री हैं। इनके पिता पाकिस्तानी और इनकी मां इराकी हैं। इनका जन्म पाकिस्तान के कराची में उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, लेकिन उनका बचपन अमेरिका के फ्लोरिडा में बीता। उनका बचपन बहुत ही दर्दनाक रहा है। पाकिस्तान में जब वह पाँच साल की थी तो उनके कुक ने उन्हें तीन बार सेक्सुअली अब्यूज किया। जब वह नौ साल की थी तो चौकीदार ने भी उनको मोलेस्ट किया। बारह साल की उम्र में वो अमेरिका शिफ्ट हो गई। सबसे चौंकाने वाली घटना somy ali के साथ चौदह साल की उम्र में हुई। उस समय सोमी अमेरिका में रह रही थी और वहां पार्क में एक सत्रह साल के लड़के ने उनका रेप किया था। इन सभी घटनाओं ने सोमी को काफी तोड़ दिया। सोमी सोलह साल की उम्र में मुंबई आ गई थी, लेकिन वो मुंबई फिल्मों में काम करने के लिए नहीं बल्कि सलमान खान से शादी करने के लिए आई थी। दरअसल सोमी जब पंद्रह साल की थी तब उन्होंने सलमान की फिल्म Maine Pyar Kiya देखी और उनको दिल दे बैठी। एक दिन अचानक उन्होंने अपनी माँ को कहा कि मैं कल भारत जा रही हूँ।
वो अपनी माँ के सामने गिड़गिड़ाती रही कि मुझे इंडिया जाकर सलमान से शादी करनी है, लेकिन उनकी माँ नहीं मानी। फिर उन्होंने अपने पिता को कॉल किया, लेकिन अपने पिता को सही वजह नहीं बताई कि वह भारत क्यों जाना चाहती थी। उन्होंने अपने पिता से कहा कि मैं मुंबई में रिश्तेदारों से मिलने और घूमने के लिए जाना चाहती हूँ। उन्होंने अपने पिता से ये भी कहा कि मेरा सबसे बड़ा सपना ताजमहल देखने का है, जो कि मैंने आज तक नहीं देखा। दरअसल सोमी का जन्म पाकिस्तान में हुआ था, लेकिन मियामी जाने से पहले कुछ सालों तक वो पाकिस्तान में रही, इसीलिए उन्होंने पाकिस्तान में करीब एक हफ्ता गुजारा और इंडिया में लैंड होकर फाइव स्टार होटल में चेक इन किया। मुंबई आने के बाद उन्होंने पोर्टफोलियो शूट कराया और फिल्मों में काम करने की तलाश करने लगी। लोग उनका मजाक उड़ाते थे क्योंकि वो एक स्ट्रगलिंग एक्टर थी और एक महंगे होटल में रह रही थी। और फिर उन्हें फिल्मों में काम भी मिलने लगा, लेकिन डायरेक्टर उन्हें पसंद नहीं करते थे क्योंकि वो रिहर्सल पर जाने के लिए मना कर देती थी, क्योंकि उनका मकसद बॉलीवुड में करियर बनाना नहीं था, बल्कि सिर्फ सलमान खान से शादी करना था। वो फिल्मों में सिर्फ इसीलिए ही काम करना चाहती थी ताकि सलमान खान के करीब आ सके। इसी दौरान एक दिन वो एक प्रोडक्शन हाउस में पहुंची, वहीं सलमान खान से उनकी मुलाकात हुई। बाद में सलमान की सिफारिश पर फिल्म बुलंद में उन्हें कास्ट किया गया। उन्नीस सौ बानबे में रिलीज होने वाली फिल्म बुलंद में दोनों ने साथ काम किया, जो कि आज तक रिलीज नहीं हो सकी। फिल्म 80% शूट हो चुकी थी, लेकिन फिल्म रिलीज नहीं हो पाई। एक बार somy ali और सलमान खान किसी फिल्म की शूटिंग के सिलसिले में नेपाल जा रहे थे। रास्ते में सोमी ने सलमान को अपनी फीलिंग्स के बारे में बताया और ये भी कहा कि वो उनसे शादी करना चाहती हैं। हालांकि तब सलमान ने सोमी को कहा था कि उनकी पहले से ही एक गर्लफ्रेंड है, जिस पर सोमी ने उनसे कहा था कि उन्हें इस बात से कोई दिक्कत नहीं है। आपको बता दें कि इस घटना के एक साल के भीतर ही सोमी और सलमान के बीच नजदीकियां बढ़ने लगी थी। कहते हैं कि सलमान खान और somy ali का अफेयर उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर उन्नीस सौ निन्यानवे तक चला। उन्नीस सौ सत्तानवे में सलमान की नजदीकियां हम दिल दे चुके सनम के सेट पर ऐश्वर्या राय से बढ़ी और उन्नीस सौ निन्यानवे में सोमी का सलमान के साथ ब्रेकअप हो गया। सोमी फिल्म बुलंद के बाद उन्नीस सौ चौरानवे की फिल्म अंत में नजर आई। इस फिल्म में सुनील शेट्टी लीड हीरो के रोल में थे। इसके अलावा सोमी को यार गद्दार में देखा गया। इसमें वो सैफ अली खान की गर्लफ्रेंड के रोल में थी। उन्होंने तीसरा कौन, आओ प्यार करें, आंदोलन, माफिया और चुप जैसी करीब दस फिल्मों में काम किया,
जिगर में तू, जहाँ देखूं वहाँ है तू।
लेकिन बॉलीवुड में सोमी अपनी पहचान नहीं बना पाई। उसके बाद वो पढ़ाई करने के लिए यूएस वापस चली गईं। सोमी ने हाल ही में एक इंटरव्यू में सलमान के साथ ब्रेकअप और उनका वापस यूएस जाने का कारण बताया है। सोमी ने सलमान खान पर उनके साथ मारपीट और गाली गलौज करने के आरोप लगाए हैं। सोमी के मुताबिक सलमान खान उन्हें सिगरेट से जलाते थे, उन्हें दर्द देखकर सलमान को अच्छा लगता था। सोमी ने कहा कि जब वो मुंबई में रहती थी तो उनका नौकर जानता था कि उनके साथ मारपीट होती है। मेरी मेड नजमा मुझे रोता देखकर दरवाजा खोलने की गुहार लगाती थी।
सलमान खान से मुझे ना मारने की विनती करती थी। मारपीट के बाद अपने चेहरे पर आए निशान को मुझे मेकअप से छुपाना पड़ता था। उन्होंने कहा कि उस समय मेरे मेकअप आर्टिस्ट अजय शिलार को मेरी गर्दन और बाकी जगहों पर चोट के निशान छुपाने के लिए फाउंडेशन लगाना पड़ता था। मैं स्टूडियो जाती थी तो मेरे प्रोड्यूसर्स इसे नोटिस करते थे और चोट को छुपाने के लिए अजय को और फाउंडेशन लगाने को कहते। ढेर सारा फाउंडेशन अप्लाई करना पड़ता था। सोमी ने बताया कि सलमान उन्हें दोस्तों और पब्लिक में नीचा दिखाने की कोशिश करते थे, उन्हें इंसल्ट करते थे। सलमान पर सोमी ने कई एक्टर्स का करियर बर्बाद करने का आरोप लगाया। उनके मुताबिक सलमान खान ने अपनी पावर का गलत इस्तेमाल किया। सोमी ने सलमान को इगोइस्ट भी बताया। सोमी के मुताबिक सलमान ने उन्हें चीट किया था, इसीलिए उन्होंने रिश्ता तोड़ दिया। खैर, सोमी सालों पहले फ्लोरिडा शिफ्ट हो गई हैं। उन्होंने अपने साथ हुए शोषण के कारण अपनी जिंदगी का मकसद पीड़ित महिलाओं की मदद करना बना लिया। उन्होंने डोमेस्टिक वायलेंस के शिकार लोगों की मदद के लिए 2007 में नो मोर टीयर नामक संस्था शुरू की। ये संस्था मानवीय तस्करी और घरेलू हिंसा को रोकने का काम करती है। पिछले 11 सालों में उनकी संस्था ने हजारों महिलाओं, पुरुषों और बच्चों के चेहरे पर मुस्कान लाने का काम किया है। somy ali 46 साल की हैं। सलमान खान से ब्रेकअप के बाद उनका नाम किसी के साथ नहीं जुड़ा। उन्होंने ना ही शादी की है और ना ही उनके बच्चे हैं। वो सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती हैं। तो दोस्तों, आप somy ali के बारे में क्या कहना चाहते हैं? आपके पास somy ali से जुड़ी कोई और जानकारी हो तो अवश्य साझा करें। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगले वीडियो में मैं फिर फिल्मों, गीतों और फिल्मी हस्तियों के बारे में जानी अनजानी जानकारियां लेकर हाजिर हो जाऊंगी। तब तक के लिए नमस्कार।